आज है नया साल तो दिन में हमारा घूमने का प्लान था। तो रास्ते में लौटते समय ना अचानक सा मूड हुआ ना कि घर पे चल के pav bhaji बनाए तो वहीं से मैं सब सामान लेकर आ गई, हरी सब्जियाँ लेकर आ गई। तो मटर है बीन्स है और शिमला मिर्च है, आलू है, ये सारी सब्जियाँ मैंने कट करके साफ़ करके ना धो लिया है इसको और सबको मैं डाल दूँगी गाजर भी है इसमें और सबको मैं कुकर में डाल दूँगी, पानी डाल दूँगी उसमें और मसाले थोड़े बहुत ऐड करूँगी इसमें। वो सब कुछ ऐड कर दो सीटी लगा के इसको पका लेना है अच्छे से और मसाले मैंने इसमें थोड़े बहुत ऐड किए हैं। ये पक गया है बहुत ही अच्छे से, सारी सब्जियाँ एक साथ पक गई है। तो इसको मैं मैश कर लूँगी, इसको अच्छे से मैश कर लेना है। देखिए अच्छे से ये मैश हो गया, एक साथ सारी सब्जियाँ मैश हो गई है। और कुछ सब्जियाँ, कुछ हरी सब्ज़ी मैंने कच्ची भी रखी हुई है और ये प्याज है जिसको मैंने कढ़ाई में दो चम्मच ऑयल डाला है, उसके साथ मैंने इसको भून लिया है, सुनहरा भूनना है इसको। और इसमें लहसुन और अदरक का पेस्ट डाल दिया है, वो भी अच्छे से भून लेना है। और इसमें टमाटर डाल दूँगी और बाकी सारे मसाले जो भी घर के बेसिक मसाले होते हैं ना, वो मसाले मैं डाल दूँगी इसमें। टमाटर को भी अच्छे से गला लेना है। और जो मैंने खड़ी सब्ज़ी रखी थी ना, थोड़ा, थोड़ी बहुत जो बॉईल किया था उसमें से मैंने बचा लिया था सब्ज़ी ये। तो मटर, शिमला मिर्च, बीन्स, ये सारी सब्जियाँ मैं एक साथ पका लूँगी और मसाले भी मैं इसमें डाल दूँगी, सारे मसाले ऐड कर दूँगी। और वैसे तो मैं अपने दोस्तों के साथ घूमने जाने वाली थी, पर किसी कारण से प्लान चेंज हो गया। तो बेटी बोली चलिए चलो मम्मा आज न्यू ईयर है तो हम दोनों ही घूम के आते हैं। तो मैं और मेरी बेटी दोनों ही चले गए। तो फिर शाम को ऐसे अचानक से प्रोग्राम बन गया, चलो pav bhaji बनाते हैं। तो फिर और बेटी अगर बड़ी है ना तो फिर किसी दोस्त की ज़रूरत भी नहीं पड़ती है, मुझे तो नहीं पड़ती है क्योंकि हम दोनों ही साथ में एंजॉय कर लेते हैं। और ये है शिमला मिर्च जिसको मैं कलर के लिए डालूँगी और इससे कलर बहुत अच्छा आता है। किसी भी सब्ज़ी में डालो ना, मतलब तीखा तो नहीं होगा पर कलर बहुत अच्छा आता है, तो वो मैंने डाल दिया है। और जो मैंने मैश करके रखा था ना आलू और ये सारी सब्जियाँ, उसको मैं डाल दूँगी इसी मसाले में। और मेरी pav bhaji बन के तैयार हो गई है। और इसमें मैं लास्ट में डालूँगी pav bhaji का मसाला, जो कि लास्ट में ही डालना है। पहले इसको डाल के पकाना नहीं है क्योंकि इसका टेस्ट ख़राब हो जाएगा, तो इसलिए इसको बाद में ही डालना है। और डाल के थोड़ा सा एक बॉईल जितना वो करना है, फिर उसको उतार देना है। तो मेरी pav bhaji बनके तैयार हो pav bhaji बनके तैयार हो गई है।
तो मेरी
और अब जाएगा इसमें ढेर सारा धनिया कटा हुआ, क्योंकि धनिया के बिना तो सारी सब्जी सब कुछ अधूरा है। तो धनिया डालना बहुत ज़रूरी है, जिससे कि टेस्ट भी आएगा, कलर भी बहुत अच्छा लगता है। और तवा मैंने रख दिया है गैस पे, जिस पे मैं पाव को सेक लूँगी। बटर डाला है मैंने इस पर, बटर डाल के मैं इसको पाव को गर्म कर लूँगी। और इसमें मैंने बटर डाल दिया है। मेरी pav bhaji बनके तैयार हो गई है। तो कमेंट करिएगा कैसा लगा मेरा pav bhaji की रेसिपी। और नए हो चैनल पे ना तो सब्सक्राइब कर लेना और वीडियो को फुल वॉच करके देखना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।